नमस्कार दोस्तों स्वागत है आपका मेरे यूट्यूब चेनल पर आज की वीडियो काफी शांदार होने वाली है वीडियो रात को शूट की गई थी करीब एक बजे के लगभग जब मैं अपना काम निप्टा के गाउं के रोड पर टहल ला था तब मेरी निगा एक जानवर पर पड़ी तो मैंने सोचा कि आप सबके लिए उसकी वीडियो शूट कर लूँ मैं और मैं वीडियो रात को ही अप्लोड करने वाला था पर उस जानवर के बारे में मेरे पास कोई भी उप्रोक्त जानकारी नहीं थी जिस कारण में वीडियो अप्लोड नहीं कर पाया इस जानवर के बारे में मैं आपसे थोड़ी जानकारी साजा करना चाहता हूँ इसका नाम है एशियन सीवेट पाम और साइंटिफिक नेम है इसका पेरा डॉक्सरस हेरमेफ्रोडाइटस और यह बहुत ही खतरनाक होते हैं आप जैसे की वीडियो में देखी पाऊंगे और इसका नाम काला मुश्क बिलाओ भी है यह काला मुश्क बिलाओ फिलिपिन्स से कश्मीर तक एशिया शेत्र के मुल निवासी है वे ज्यादातर दक्षिनी चीन उत्तरी हमाले दक्षिनी भारत और हिंद महा सागर दक्षिनी चीन सागर और फिलिपिन सागर के द्वीपों में पाय जाते हैं इन्हें हम खास तोर पर बिजू या कबर बिजू के नाम से भी चानते हैं इनकी लंबाई लगभग 63 सेंटिमेटर यानि किस इंच होती है जोती हम पूच को ना मिलाए तो मानसाहरी होते हैं होती आकरामक भी होते हैं और इंफा खास तोर पर वजन चार से पांच किलो के लगभग होता है और कोपी लुआक नाम की कोफी इनके द्वारा बनाई जाती है जो कि विश्व प्रसिद्ध है और विश्व में सबसे महेंगी कोफी इनही के कारण और इनही की वज़े से बनी जाती है गल्फ नेशन और यूरोप में इसका जादा सेवन किया जाता है 20,000 से 25,000 पर किलोग्राम के हिसाब से इसकी किमर आकी जाती है इसकी कोफी बनती है कोफी लुएक इसके बारे में हम जानते है करनाटक के कुर्ग जिले में इसका उतपादन हो रहा है खास बात है कि सिवेट बिल्ली के मल पूप से बनती है भारत एशिया में कोफी का तीसरा सब से बड़ा उतपातक और निर्याद देश है कर दो से बनती है